बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
नमस्कार, जय श्री राधे। मैं हूं करिश्मा कौशिक और आप सभी दर्शकों का astro tak चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। इस चैनल को देखने के लिए बेल आइकन प्रेस करके सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक कमेंट शेयर फॉलो करें और कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके जरूर बताएं आपको हमारी वीडियोस कैसी लगती हैं। तो आज है 12 जनवरी 2022, दिन है बुधवार का। वहीं पे तिथि की बात कर ली जाए तो पौष मास के शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि है। ये तिथि जो रहेगी चार बज के उनचास मिनट तक रहेगी शाम के। इसके बाद एकादशी तिथि आरंभ हो जाएगी। वहीं पे नक्षत्र की अगर बात करी जाए तो भरणी नक्षत्र रहेगा दोपहर के दो बजे तक। इसके बाद कृतिका नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। वहीं पे राहु काल की अगर बात कर ली जाए तो दोपहर के बारह बज के पैंतीस मिनट से लेकर के एक बज के पचपन मिनट दोपहर का समय रहेगा राहु काल का। इस दौरान आपको किसी भी तरह का मांगलिक कार्य नहीं करना है। वहीं पे चंद्रमा आज के दिन रहेंगे मेष राशि में और ये जो रहेंगे ये शाम के आठ बज के छियालीस मिनट तक रहेंगे। इसके बाद वृश्चिक राशि में प्रवेश कर जाएंगे। तो बुधवार का दिन है, भगवान श्री गणेश जी का दिन है, बुध को प्रसन्न करने का दिन है। यानी अगर आपकी कुंडली में बुध ग्रह कमजोर है तो आज के दिन आप अपना बुध ग्रह जो है वो बलि कर सकते हैं। किस तरह से करेंगे, क्या रहेगी टिप ऑफ द डे जानेंगे, मगर पहले जानेंगे क्या कहते हैं आपके टैरो कार्ड्स, कैसा रहेगा मेष राशि वालों का आज का दिन। तो मेष राशि वालों के लिए कार्ड्स आए हैं एट ऑफ कप्स, वहीं पे एट ऑफ पेंटिकल, साथ साथ द फूल कार्ड आया है। आपके जीवन में कहीं ना कहीं बदलाव आ सकता है, वहीं पे किसी तरह की नई शुरुआत हो सकती है। मगर वहीं पे अगर देखा जाए तो इमोशनली बहुत ज्यादा आप स्ट्रेस्ड हो सकते हैं, किसी चीज को सुनकर के डीमोरलाइज हो सकते हैं। मगर वहीं पे पैसों को लेकर के दिन काफी हद तक अच्छा रहेगा, मेहनत करते रहिएगा। मगर हाँ, एक चीज का ध्यान रखिएगा, अगर कोई आपका बहुत ही करीब, बहुत ही नजदीकी व्यक्ति आपको किसी तरह की सलाह देता है तो उस सलाह को मान करके चलिएगा, नहीं तो आपको नुकसान हो सकता है। आपके लिए उपाय करना क्या सही रहेगा? आपके लिए बेहतर रहेगा आज के दिन गौशाला में गौ माता को जो है गुड़ जरूर खिलाएं रोटी के साथ, आपके लिए बेहतर रहेगा। बात करेंगे वृषभ राशि के जातकों की। वृषभ राशि के लिए कार्ड्स आए हैं द हाई प्रिस्टेस, इसके साथ साथ कार्ड आया है नाइन ऑफ वॉन्ड्स, वहीं पे टू ऑफ कप्स। दिन काफी हद तक अच्छा रहेगा। आ, किसी लेडी का, चाहे आपकी माता है या बहन है या जो भी एक लेडी जो आपकी उम्र से बड़ी है, उनका आज के दिन सपोर्ट पूरा पूरा बना रहेगा। वहीं पे देखा जाए तो आपको आज के दिन कार्य में सफलता भी मिल सकती है, मगर मेहनत बहुत ज्यादा करनी पड़ेगी। लव रिलेशनशिप के मामले में दिन काफी हद तक अच्छा जाएगा। जो लोग सिंगल्स हैं उनके लिए दिन बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि जिस व्यक्ति की आप तलाश कर रहे थे आपको वो, वो व्यक्ति आज के दिन मिल सकता है। बात करेंगे आप लोगों को उपाय क्या करना है। आज के दिन भगवान गणेश जी के सामने कपूर जरूर जलाएं और कपूर से उनकी आरती करें, आपके लिए काफी हद तक लाभकारी साबित होगा।
बात करेंगे अगली राशि की, बात करेंगे मिथुन राशि के जातकों की। तो मिथुन राशि के लिए कार्ड्स बहुत ही खास आए हैं, आपके लिए कार्ड्स आए हैं सिक्स ऑफ़ वॉन्ड्स, वहीं पे टू ऑफ़ पेंटिकल्स, इसके साथ साथ टेन ऑफ़ कप्स। फैमिली के साथ टाइम अच्छा स्पेंड करेंगे। वहीं पे पारिवारिक जीवन में जो विवाद हो चुके थे वो इस समय पर संभलेंगे। पैसों को लेकर के काफ़ी हद तक सावधानी बरतेंगे, बैलेंसिंग करने की कोशिश करेंगे। धन आएगा भी और आप उसको सेव भी कर सकते हैं इस समय पर। वहीं पे देखा जाए तो करियर में भी आपको अच्छी ग्रोथ मिल सकती है। करियर में अगर कुछ नया करने की कोशिश कर रहे थे तो बहुत अच्छा दिन रहेगा। वहीं पे अगर आप लोग किसी रिश्ते की बात करने के लिए जा रहे हैं तो आज के दिन आपको सफलता मिल सकती है। आप लोगों को उपाय क्या करना है आज के दिन? भगवान श्री गणेश जी को इलायची ज़रूर अर्पित करें, आपके लिए बेहतर रहेगा। बात करेंगे अगली राशि, कर्क राशि के जातकों की। तो कर्क राशि वालों के लिए कार्ड्स आए हैं, टेम्परेंस कार्ड आया है, डेथ कार्ड आया है, वहीं पे नाइट ऑफ़ पेंटिकल्स आया है। तो कहीं ना कहीं देखा जाए दिन काफ़ी हद तक अच्छा रहेगा, मगर हाँ कुछ चीजें जो बहुत लंबे समय से खिंच रही थी विवाद वाली, वो आज के दिन खत्म हो सकती है। मगर वहीं पे देखा जाए तो इस दौरान जो है पैसों को लेके आपके जीवन में स्टेबिलिटी रहेगी। चीजों को बैलेंस करने का प्रयास करेंगे, अपने पार्टनर को समझने का प्रयास करेंगे। एनर्जीज जो है आपकी और आपके पार्टनर की काफी हद तक मेल खाएँगी। आज के दिन विचार मैच होंगे। तो अगर कोई बहुत महत्वपूर्ण डिसीजन अगर लेना हो तो आज के दिन आप ले सकते हैं। विवाद अगर चल रहा था आप लोगों के रिश्ते में तो आज के दिन वो खत्म करके एक नई शुरुआत आप कर सकते हैं। कर्क राशि वालों के लिए उपाय क्या सही रहेगा? यदि आज के दिन आप मूंग की दाल का दान करें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। बात करेंगे अगली राशि सिंह राशि के जातकों की। सिंह राशि वालों के लिए कार्ड्स आए हैं जजमेंट, टू ऑफ़ स्वॉर्ड, जिसके साथ साथ टेन ऑफ़ वॉन्ड्स। मेहनत करने की बहुत अधिक आवश्यकता है। अपनी सोच को लेकर के नकारात्मक हो सकते हैं, कहीं ना कहीं आपको परेशानी आ सकती है, तो इसीलिए बहुत ज्यादा अनावश्यक विषयों में बिल्कुल ना सोचें, थोड़ा सा ध्यान रख करके चलें। नई अपॉर्चुनिटीज आपको मिलेंगी तो उन अपॉर्चुनिटीज को ध्यान रखते हुए चले। अगर आपने पिछली लाइफ में, पास्ट में अगर सोचेंगे तो आपको नुकसान हो सकता है। आपको उपाय क्या करना है सिंह राशि के जातकों के लिए? आपके लिए बेहतर रहेगा यदि आज के दिन भगवान श्री गणेश जी को गेंदे के पुष्प अर्पित करें तो लाभ प्राप्त होगा। बात करेंगे कन्या राशि के जातकों की। कन्या राशि के लिए कार्ड्स आए हैं थ्री ऑफ़ पेंटिकल्स, वहीं पे ace of cups, queen of wands. तो कहीं ना कहीं लव रिलेशनशिप को लेकर के किसी चीज की नई शुरुआत हो सकती है, एक रिश्ता आरंभ हो सकता है। पैसों को लेकर के ध्यान रखने की आवश्यकता है। हो सकता है कोई व्यक्ति आपसे उधार मांगे, उधार बिल्कुल नहीं देना है, नहीं तो आपको नुकसान होगा। इसके अलावा अगर देखा जाए तो आज के दिन लेडी लक बहुत अच्छा आपके लिए काम करेगा। किसी भी शुभ कार्य पे जा रहे हैं, आपके घर में कोई महिला है तो उनका आशीर्वाद लेके जरूर जाइएगा। इसके अलावा कन्या राशि के लिए उपाय अच्छा रहेगा कि आप लोग जो है आज के दिन उपले में घी, कपूर, लौंग डाल करके अपने घर में धुनी दिखाएँ, मगर उससे पहले भगवान श्री गणेश जी की आरती भी उतारें। ऐसा करना आपके लिए बेहतर रहेगा।
बात करेंगे अगली राशि, तुला राशि के जातकों की। तो तुला राशि के लिए कार्ड्स आए हैं एट ऑफ़ सॉर्ड्स, वहीं पे किंग ऑफ़ वॉन्ड्स और इसके साथ साथ टू ऑफ़ वॉन्ड्स। अगर आप विदेश जाने के लिए सोच रहे थे तो कहीं ना कहीं आज के दिन शुरुआत हो सकती है ऐसे कार्यों की। वहीं पे करियर के लिहाज से दिन बहुत अच्छा रहेगा, हेक्टिक डे रहेगा ओवरऑल। और यहीं पे अगर देखा जाए तो आपको काम को लेकर के स्टकनेस भी फील होगी, मगर उस चीज को लेकर के बिल्कुल भी परेशान मत होइए। आफ्टर ऑल मेहनत का फल हमेशा मीठा ही होता है, जो कि आपको रिजल्ट अच्छा ही मिलेगा। तो तुला राशि के जातकों के लिए उपाय करना कैसे ही रहेगा, यदि आज के दिन आप जो है भगवान श्री गणेश जी की पूजा आराधना करें, गणेश चालीसा का पाठ करें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। बात करेंगे वृश्चिक राशि के जातकों की। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए कार्ड्स आए हैं seven of pentacles, hanged man, वहीं पे फाइव ऑफ सॉर्ड्स। थोड़ा सा दिन जो है चुनौती भरा रहेगा, किसी चीज को लेकर के परेशानी आ सकती है, इमोशनली मूड स्विंग्स हो सकते हैं। वहीं पे देखा जाए तो अपनी वजह से अपनों को हर्ट कर सकते हैं, यानी अपनी मनमानी की वजह से अपनों को हर्ट करेंगे, उस चीज को बिल्कुल भी ना करें। पैसों को बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट की ना सोचें आज के दिन, क्योंकि अगर आप आज के दिन इन्वेस्ट करते हैं तो आपको ऐसा लगेगा आने वाले टाइम में कि वो जो पैसा आपने इन्वेस्ट किया था वो बिल्कुल बेकार हो गया। तो इसलिए इन्वेस्टमेंट करने से बचिएगा। कुछ फैसलों को आज के दिन भगवान पे छोड़ना ही सही रहेगा। अगर आप अपनी मनमर्जी से कोई भी ऐसा फैसला लेंगे तो उसमें आपको नुकसान हो सकता है, तो किसी भी महत्वपूर्ण डिसीजन को लेने से आज के दिन बचिएगा। वृश्चिक राशि वालों के लिए उपाय क्या सही रहेगा, चलिए बात करते हैं। वृश्चिक राशि वालों के लिए बेहतर रहेगा अथर्वशीर्ष का पाठ करना और साथ साथ गौशाला में हरा चारा खिलाना बेहतर रहेगा। बात करेंगे धनु राशि के जातकों की, तो धनु राशि वालों के लिए कार्ड्स आए हैं the fool, two of cups, इसके साथ साथ थ्री ऑफ पेंटिकल्स। पैसों को लेकर के दिन बहुत ज्यादा अच्छा नहीं रहेगा, तो पैसों को लेकर के लेन देन भी ना करें। वहीं पे आ, हाँ, नई अपॉर्चुनिटीज आ सकती हैं, अपॉर्चुनिटीज को देखें, पहले उनको समझें, वॉच करें, उसके बाद ही उस पर इन्वेस्ट करें। अगर पैसों से रिलेटेड कोई भी मामला है तो एकदम से पैसे इन्वेस्ट करेंगे तो आपको उसमें लाभ नहीं मिलेगा। इसके अलावा रिलेशनशिप के लिए दिन बहुत अच्छा रहेगा। वहीं पे आज के दिन अपने पार्टनर के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करेंगे। धनु राशि वालों के लिए उपाय सही रहेगा। आज के दिन यदि आप भगवान गणेश जी को मोतीचूर के लड्डू भोग में लगाते हैं तो आपको लाभ प्राप्त होगा। बात करेंगे अगली राशि मकर राशि के जातकों की। मकर राशि के लिए कार्ड्स आए हैं five of cups, the magician, ace of wands. Career को लेकर के कई नई शुरुआत हो सकती है, नई अपॉर्चुनिटीज आएंगी। वहीं पे आज के दिन जो आ, काफी लंबे समय से आप परिणाम का इंतजार कर रहे थे, बेहतर परिणाम मिलेंगे। मगर हाँ, थोड़ा सा मैनिपुलेटिव वे में हर चीज को हैंडल करने की आवश्यकता है। डायरेक्ट अगर आप बात करेंगे किसी भी चीज को लेकर के तो आपको नुकसान हो सकता है। इमोशनली थोड़ा टेंस्ड हो सकते हैं, रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, तो उस चीज को नजरअंदाज करें। बहुत बड़ा विवाद नहीं है, बड़ा विवाद बनाएंगे तो आपको ही परेशानी होगी। मकर राशि वालों को उपाय करने की आवश्यकता है। यदि आज के दिन आप भगवान गणेश जी का सिंदूर ला करके अपने घर के मुख्य द्वार पर स्वास्तिक बनाते हैं तो आपके लिए बेहतर रहेगा।
बात करेंगे कुंभ राशि के जातकों की, यानी एक्वेरियंस की। एक्वेरियंस के लिए कार्ड आया है द लवर्स, साथ साथ नाइन ऑफ वॉन्ड्स, उसके साथ साथ सिक्स ऑफ वॉन्ड्स। भाई दिन तो बहुत अच्छा रहने वाला है। अपने पार्टनर के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करेंगे। जो लोग विवाहित हैं उनके लिए दिन बहुत अच्छा रहेगा, मगर वहीं पे जो लोग अविवाहित हैं, रिश्ते के लिए सोच रहे हैं, उनके लिए भी काफी हद तक दिन अच्छा रहेगा। आपको अपना पार्टनर मिल सकता है। करियर के लिहाज से प्रमोशन हो सकती है, मगर मेहनत बहुत ज़्यादा करनी पड़ेगी। आपको हो सकता है लगे कि जितनी आपने मेहनत करी थी, जितना भी आपने कठिन परिश्रम किया था, उसके अनुसार आपको जो है उसका पर्याप्त फल नहीं मिला है, मगर ऐसा कुछ भी नहीं है। आप मेहनत करते रहिए, आपको अच्छा फल ज़रूर मिलेगा। ऑल ओवर दिन देखा जाए तो काफ़ी हद तक अच्छा होगा, कोई गुड न्यूज़ आपको सुनने को मिल सकती है। वहीं पे कुंभ राशि के लिए बेहतर रहेगा यदि आज के दिन आप नारियल जो है भगवान श्री गणेश जी को अर्पित करें, स्वास्थ्य का चिन्ह बना करके, तो लाभ प्राप्त होगा। अंतिम राशि की बात करेंगे मीन राशि के जातकों की। मीन राशि के लिए कार्ड्स आए हैं ten of pentacles, ten of cups और इसके साथ साथ टू ऑफ पेंटिकल्स। धन संपत्ति के मामलों में दिन अच्छा रहेगा, हर चीज को बैलेंस कर पाएंगे, धन को सेव भी कर पाएंगे। वहीं पे फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करेंगे, फैमिली के ऊपर धन जो है खर्चा हो सकता है। ऑल ओवर दिन जो आज रहेगा फेमिलियर रहेगा। पारिवारिक जीवन में ज्यादा से ज्यादा आज के दिन अपना समय स्पेंड करेंगे, बच्चों की तरफ आज के दिन ध्यान देंगे, उनकी विशेष पूरी करेंगे। तो ओवरऑल दिन बहुत अच्छा रहेगा, एंजॉय करेंगे अपनी फैमिली के साथ और कहीं ना कहीं घूमने फिरने जा सकते हैं। घूमने फिरने नहीं भी गए तो घर में ही काफी हद तक अच्छा गेट टुगेदर हो सकता है, तो काफी अच्छा दिन रहेगा आज आपका। उपाय करने की क्या आवश्यकता है? आज के दिन गणेश जी को दुर्वा जरूर अर्पित करें, अथर्वशीर्ष का पाठ करें, आपके लिए बेहतर रहेगा। चलिए, ये तो हमने बात करी कि किस तरह से आज बारह राशियों का यानी मेष से लेकर के मीन राशि तक का दिन रहेगा। वहीं पे हमने शुरुआत में बात करी थी टिप ऑफ द डे की, तो अगर आपको लगता है आपने अपनी कुंडली का आंकलन कराया है, अगर आपको लगता है कि आपका बुध ग्रह जो है मजबूत नहीं है, तो इसके लिए आपको मंत्र का जप करना है। ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे। ये जो मंत्र है ये पांच, सात, ग्यारह, इक्कीस या एक सौ आठ बार आप इसको पढ़ें एक दिन में। और नियमित रूप से जब जो भी आप संख्या बना लें, चाहे पांच बार आप इसको पढ़ें चाहे सात बार पढ़ें, तो इसको आपने उसी संख्या में नियमित रूप से पढ़ना है लगातार चालीस दिन। ऐसा करने से अगर आपका कुंडली में बुध ग्रह स्ट्रांग नहीं है तो वो स्ट्रांग हो जाएगा। और साथ साथ भगवान गणेश जी की उपासना जरूर करें। ओम गण गणपते नमः मंत्र का जप करते रहें। ऐसा करने से आपको शुभ परिणाम प्राप्त होने आरंभ हो जाएंगे। तो उम्मीद करती हूँ विषय आपको पसंद आया होगा। और भी ऐसे विषय लेकर के आऊंगी मैं केवल करिश्मा के करिश्माई पत्ते में। देखते रहिए astro tak. नमस्कार, जय श्री राधे।